मस्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का एक बहुत ही खुबसुरत डिजाइन लाए हूँ जिसे आप किसी भी प्रोजक्ट में बना सकते हैं इसे बनाने के लिए आठ के मल्टिपल फंदे चाहिए तो चरे फ्रेंस हम डिजाइन बनाते है तो बाडर बनाने के बाद पहली लाइन में आप पहला फंदा स्लिप कर लें और फिर पाश फंदा दूसरे रंग के उनसे सीधा बने एक दू तीन चार पाश और फिर तीन फंदा स्लिप कर लें एक दू तीन पहला फंदा है जिस टीच है और इन ही आठो फंदों को हमें प पाच फंदा सीधा बुनना है और तीन फंदा स्लिप करना है कि दिजाइन का दूसरा लाइन और रॉंग साइट स्लिप किये हुए फंदे स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे सीधा बुनेंगे उन अपने और करेंगे ठीज़ किया हुए फंदा स्लिप करेंगे उन दूसरी और करेंगे बुना हुए फंदा सीधा बूना है इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कप्लेट कर लेंगे थर्ड रो में हम अपने प्राइमरी कलर से बुनेंगे पहला फंदा सीधा दूसरा फंदा स्लिप करेंगे तीसरा फंदा सीधा चोथा फंदा स्लिप करेंगे फिर पांश फंदे हम सीधा बुनेंगे एक दो तीन चार पांश और बुने हुए पांश फंदों में से पहला फंदा स्लिप करेंगे दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे तीसरा फंदा स्लिप करेंगे और इन दो फंदों को और ये उतारे हुए तीन फंदे इन पांश फंदों को सीधा बुनेंगे देखिए फ्रेंस बुने हुए पांच फंदों में से पहला फंदा स्लिप करेंगे दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे तीसरा फंदा स्लिप करेंगे और फिर ये दो फंदा और ये उतारा हुआ तीन फंदा इन पांच फंदों को हम सीधा बुनेंगे इसी इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे डिजाइन का पाच्वा लाइन और दूसे रंके उन से चार फंदा सीधा बुनेंगे एक दो तीन चार फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे एक दो तीन फंदा सीधा बुनेंगे एक दो तीन चार पाच फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे देखे फ्रेंग्स ध्यान देजेगा ये देखे तीन फंद्ध ये ये तीन फंद्ध है तो ये तीन फंद्ध और इसके आगे के दो फंदे इन पांच फंद्ध को हमें दूसरे रंग के उन्से सीधा बनना है और जो बॉक्स जैसा बन जा रहा है उसके बाद वाले तीन फंदे हैं यानि कि यह पहले रंग के बुने हुए पांच फंदों में से शुरुआत के तीन फंदे एक दो तीन इन्हें ही हमें स्लिप करना है और उसके बाद दो फंदे चार पांच को सीधा बुनना है और इन ती तीन फंदों को सीधा बुनना है , तीन फंदा सिल्प करना है , और लास्ट फंदा सीधा , रॉंग साइट से .. बुने हुए फंदे सीधा बुनने ग।在 मोग से बुमने हुए-ःए और Smith किया हुए इसिल्प करना है , , उंभे दूसरी और करेंगे , बुलने हुए खंदे सीधा बनेंगे और अपनी होक और करेंगे और स्लिप किया हुआ फणंदा स्लिप कर लेंगए इसी तरह करते हुए पुरी लाइन कंप्रेद कर लेंगे डिजाइन का सात्वा लाइन और सामने से सा अब अपने प्रैमरी कलर से पहला फंदा सीधा बुनेंगे दूसरा फंदा स्लिप करेंगे और उसके बाद देखिए ये पाँच फंदे तीन फंदे हमारे जो इसी रंग से बुने गए हैं और दो फंदा आगे का इन पाँच फंदो को हम सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांश, फिर पहला फंदा देखे बुने हुए पांश फंदों में से पहला फंदा स्लिप करेंगे, अगला फंदा सीधा बुनेंगे, तीसरा फंदा स्लिप करेंगे और इन तीन फंदों को, इन पांश फंदों को हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांश, देखे, ये दूसरे रंगे बुने हुए पांश फंदे हैं, तो पहला फंदा स्लिप करेंगे, दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, तीसरा फंदा स्लिप करेंगे, और इन ती तीन फंदो को और लास्ट के दो फंदो को ये पांश फंदे हो गए तो इन्हें हम सीधा बुनेंगे फिर से देखिएगा ये दूसरे रंग के पांश फंदे हैं तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे और तीसरा फंदा स्लिप करेंगे और लास्ट के दो फंदो को और ये देखिए इसी रंग के तीन फंदो को इन पाच फंदो को हम सीधा बुनेंगे और लास्ट फंदा दूसरे रंग का है इसे हम स्लिप कर लेंगे और wrong side से बुना हुआ फंदा सीधा बुनेंगे और slip किया हुआ फंदा slip कर लेंगे इस design में हम दोनों तरफ से सीधा ही बुन रहे हैं उन अपनी और करेंगे, slip किया हुआ फंदा slip करेंगे उन दूसरी और करेंगे, बुना हुआ फंदा सीधा बुनेंगे इसता करते हुए पूरी लाइन कंप्लेट कर लेंगे नाइन्थ रो और फ्रन्ट साइड अब दूसरे रंगे उनसे दो फंदा सीधा बुनेंगे फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे फिर पांच फंदा सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे फिर पांच फंदा सीधा बुनेंगे देखिए बुने हुए पांच फंदों में से तीन फंदा हम पहला दूसर तीसा स्लिप करेंगे दो फंदा और ये तीन फंदा इन्हें हम मिलाके पांच फंदा सीधा बुनेंगे तीन फंदा स्लिप करने के बाद दास्ट के तीन फंदे उसे हम सीधा बुनेंगे और रांग साइड से बुना हुआ फंदा सीधा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे अब अपने में कलर से पांच फंदा सीधा बुनेंगे तीन फंदा ये इसी रंग के उन से सीधा था और पहले के दो फंदा इन पांच फंदों को हम सीधा बुनेंगे और देखिए दूसरे रंग के ये पांच फंदे हैं तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे तूसरा फंदा सीधा बुनेंगे तीसरा फंदा स्लिप करेंगे और फिर देखिए इसी रंग के ये तीन फंदा और ये दो फंदा इन पांच फंदों को हम सीधा बुनेंगे डिजाइन बहुत ही आसान है बस थोड़ा सा ध्यान देने की जरुवत है परला फन्दा स्लिप करेंगे अगला फन्दा सीधा तीसरा फन्दा स्लिप करेंगे और फिर पाँच फन्दा सीधा पहला फंदा स्लिप करेंगे अगला फंदा सीधा नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे फिर पांश फंदा सीधा तेके ये तीन फंदा इसी रंग के उन से बुना तो गया था और दो फंदा और हमने ले लिया पांश फंदे सीधे और रॉंग साइट से बुने हुए फंदे सीधे बुने जाएंगे स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा आपको डिजाइन इस पस्ट हो गया होगा डिजाइन ऐसे ही तीर्चे में बढ़ता चला जाएगा तो डिजाइन आपके सामने है सामने से देखिए ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाईए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिज्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद